कुछ लोगों को जब हम देखते हैं, उन्हें देखते ही हमें ये पता होता है कि यार तेरा तो अच्छा ही होने वाला है। क्यों? आपके साथ अच्छा क्यों नहीं होगा? स्पेशली अगर आप किसी जॉब इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो ऐसी कौन सी आदतें हैं, ऐसी कौन सी चीज़ें हैं, ऐसी कौन सी खूबियाँ हैं जो अगर आप में हो तो आप अपने इंटरव्यू में ज़्यादा सक्सेसफुल हो सकते हैं। तो ऐसी मैं आपको चार खूबियाँ बताऊंगा और एक Hard skill बताऊंगा। Let's dive right into it. पहला तो जब भी आप बात कर रहे हैं एक जॉब इंटरव्यू में, आप एक स्टोरी को वीव कीजिए। आपके पास कुछ टॉकिंग पॉइंट्स होने चाहिए कि अच्छा अगर मेरे पिछले एक्सपीरियंस के बारे में पूछा तो किस तरह कहना है, अगर मेरे एजुकेशन के बारे में पूछा तो क्या कहना है, अगर कोई ऑब्जेक्शन आया, कोई डाउट आया तो उसे कैसे हैंडल करना है। तो इन सब के अराउंड आपके टॉकिंग पॉइंट्स होने चाहिए। आपको पता होना चाहिए कि आप क्या बोलोगे, लेकिन आपके पास एक रटा रटाया लिखा हुआ स्क्रिप्ट नहीं होना चाहिए। क्योंकि जब आप कोई चीज़ एज अ स्क्रिप्ट बोलते हो कि अच्छा अब आपने मुझसे एक चीज़ पूछी है, उसका मैं ये बस ऐसा ही आपको जवाब दूंगा, जैसे ही आप उस टोन में चले जाते हो वो कन्वर्सेशन नेचुरल नहीं रहता। आपको सुनानी है एक अच्छी सी स्टोरी। जैसे कि मैं आपको बताता हूँ कि जब मैंने अपना पहला जॉब इंटरव्यू दिया था, तब उस कंपनी में बहुत ही फ्रेशर्स का इंटरव्यू ले रहे थे कॉलेज से बुला के, तो उन लोगों ने काफ़ी फ्रेंडली एनवायरनमेंट बनाया था और काफ़ी सवाल पूछ रहे थे। तो मुझसे उन्होंने पूछ लिया कि अच्छा स्टॉक मार्केट वगैरह करते हो या स्टॉक मार्केट वगैरह क्या होता है जानते हो? तो मैंने उनको स्टोरी सुनाई कैसे 1999 में वर्ल्ड कप देखने के लिए मैंने और मेरे भाई ने फिनोलेक्स पाइप्स के शेयर्स बेचे, उस शेयर से प्रॉफिट कमाया और उससे एक टीवी खरीदा वर्ल्ड कप देखने के लिए। तो बचपन से हम तो स्टॉक ट्रेडिंग कर रहे हैं, आप क्या आज मुझसे पूछ रहे हैं इंटरव्यू में? तो एक स्टोरी था उसके पीछे कि कैसे सीखा, क्या किया, अच्छा पॉकेट मनी इन्वेस्ट करते थे, बढ़िया है। तो मैं एग्जैक्टली क्या बोलने वाला हूँ वो एक स्क्रिप्ट नहीं हो सकता था। It was just a incident, was a story which came out. तो क्या आप स्टोरीज कह सकते हैं? आपके पास आपके टॉकिंग पॉइंट्स भी है, लेकिन रटा रटाया स्क्रिप्ट बोरिंग हो जाता है, इस बात का ध्यान दीजिए। और इस बात को और अच्छे से समझना है तो मेरा एक बहुत ही मज़ेदार वीडियो है, देख लेना। चलो Champu Champu mistakes not to do in a job interview, लेकिन उसको बाद में देखना, आप पहले इस वीडियो को पूरा कीजिए। दूसरी चीज़, अगर आप किसी सीनियर व्यक्ति के साथ है, अगर आप एक एमएनसी या कॉर्पोरेट जॉब इंटरव्यू में हो, तो क्या आप सामने वाले इंटरव्यूअर से किसी बात पर डिसएग्री कर सकते हो? Can there be a difference? अब आप किस तरह, पहला तो काफ़ी बार जब आप जॉब मांगने जा रहे हो या किसी कंपनी में काम कर रहे हो, सीनियर से डिसएग्री करता कौन है? पागल हो गए क्या सीनियर से डिसएग्री करेगा मैं? और दूसरा, डिसएग्री करने का आपका तरीका क्या है? तो आप डिसएग्री अगर आप करते हैं इंटरव्यू में, अगर कोई जेन्युइन पॉइंट है तो अच्छी बात है, लेकिन वो डिसएग्री आप कैसे करते हो? Can you do it gracefully? क्या आप स्माइल करते हुए डिसएग्री कर सकते हो? नहीं, मुझे लगता है कि ये थोड़ा सा एक अलग अप्रोच होना चाहिए इसमें। या फिर ये बात तो सही है, लेकिन करने का एक और तरीका भी है जो मुझे ज़्यादा सही लगता है। तो कैसे ग्रेसफुली आप डिसएग्री कर सकते हैं, उसमें आपकी मैच्योरिटी दिखती है और उसके काफ़ी पॉइंट्स मिलते हैं। अगली जो बात है ना, खामोशी की है।
How well do you play with silence? अगर रूम में कोई बात नहीं हो रही है, कोई टॉपिक नहीं निकला है आपस में, तो क्या आप वो साइलेंस के साथ कंफर्टेबल रह सकते हो? If you can be silent, if you can be comfortable, that shows कि आप कॉन्फिडेंट हो, आप रिलैक्स्ड हो, आपको अपने आप पर, इस एनवायरनमेंट पर, आपके एग्जिस्टेंस पर भरोसा है। So how well do you play with silence, बहुत ही सटल सी चीज़ है। And then how do you take conversation in a certain way, वो तो अलग ही बात है, लेकिन how well do you behave with silence, इसे प्रैक्टिस कीजिए, साइलेंस। अगली चीज़ जो है ना, आज ही मेरे प्लानिंग कोच है Ashutosh Rathi जी, जिनके साथ एक हमने इंटरव्यू भी किया था, वो आज ही एक पॉइंट हमारे हर छः सात महीने वो एक पॉइंट हमारे मन में ड्रिल करते हैं। वो पॉइंट है लिसनिंग का। How good are you at listening? क्या आप सामने वाले की बातें सुन सकते हो समझने के लिए, या आप कोई बात सुनते हो कि मैं जवाब कैसे दूँ, रिएक्ट करने के लिए सुन रहे हो या समझने के लिए सुन रहे हो? अगर आप किसी भी मीटिंग में, किसी भी इंटरेक्शन में, वो इंटरेक्शन आपके किसी पर्सनल दोस्त के साथ हो, किसी रिलेटिव के साथ हो, या एक वर्क सिचुएशन में हो, अगर आपकी लिसनिंग सही है, अगर आप आराम से सामने वाले को सुन सकते हो, उससे बड़ा रिस्पेक्ट आप सामने वाले को नहीं दे सकते, पहला। और दूसरा, जब आप अच्छे से कोई चीज़ सुनते हो, उसे समझते हो, फिर रिस्पॉन्ड करते हो, सामने वाले को वो चीज़ दिखती है कि ओके, आपने बात को अच्छे से सुनी और फिर आप रिस्पॉन्ड कर रहे हो, उसके बहुत सारे पॉइंट मिलते हैं। अगर आप बहुत जल्दी में रहो अपना जवाब देने के, मैं तो हाजिर जवाब हूँ, आपके एक एक सवाल मेरे दो दो जवाब, भाई वो अपने अंदाज में ही ठीक था, लेकिन जॉब इंटरव्यू में, वर्क सिचुएशन में, लाइफ में आपको आराम से सुनना है, समझना है। जवाब आता है तो बताइए, नहीं आता है तो कभी-कभी ये कहना भी ठीक है इसका जवाब तो मुझे पता नहीं है, उसके भी मार्क्स मिलते हैं। ये थे चार सॉफ्ट स्किल्स। जो पांचवी बात है, जो हार्ड स्किल है, वो मैं मानता हूँ कि अगर आप एक हाई अचीविंग जॉब में जा रहे हैं, किसी एक हाई कैलिबर ऑर्गेनाइजेशन में जा रहे हैं, तो वो एक्सपेक्ट करता है कि आप बेसिक चीज़ों को काफ़ी अच्छे से जानें। ये बेसिक टूल्स ऐसे हैं जिनके बारे में मैंने भी कई सारे वीडियो बनाए हैं। Excel, email writing, Google calendar, big one Google calendar. Google calendar पे इनफैक्ट एक वीडियो मेरा आ चुका है चैनल पर, आपको देखना चाहिए, काफ़ी अच्छा उसे अप्रिसिएशन मिल रहा है। गूगल कैलेंडर और इन जनरल कैलेंडर्स को कैसे यूज़ करते हैं एक प्रोफेशनल एनवायरनमेंट में। तो ये जो है ईमेल लिखने का तरीका क्या होता है, ईमेल एटिकेट्स क्या होते हैं, ईमेल में मिस्टेक्स क्या अवॉइड करनी है, कई सारे ये बिजनेस कम्युनिकेशन और टेक्निकल छोटी-छोटी चीज़ें होती है जो किसी को सिखाना पसंद नहीं होता जब आप कोई जॉब ज्वाइन करते हो। तो अगर आप पहले से सीख कर जाए ये चीज़ें तो बड़ा फ़ायदा होगा। और ये चीज़ें सीखने के लिए थैंकफुली कई सारे फ्री कोर्स मैंने ही बनाए हैं यूट्यूब पर ही, आप उन्हें देख सकते हैं, लिंक्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन में।